हमारे साथ हैं महाराष्ट्र के फायर ब्रांड नेता mms चीफ Raj Thackeray. Raj Thackeray जितना अपने कामों के लिए जाने जाते हैं, उससे ज्यादा विवादास्पद बयानों के लिए, अपने तेवर के लिए और अपने तलखियों के लिए। इस चुनाव में Raj Thackeray फिर से मैदान में है। इसके पहले बीते चुनाव में, पिछले असेंबली election में Raj Thackeray की पार्टी ने तेरह विधायकों को जिताकर सदन में भेजा था। इस बार क्या होगा, क्या है Raj Thackeray के दावे और चुनाव के बाद क्या होगी रणनीति, इसी पर बात करेंगे Raj Thackeray से। हमारे साथ Raj Thackeray साहब, आपका स्वागत है।
नमस्कार।
चुनाव हो रहे हैं, चार बड़ी पार्टियां हैं, mms उस पार्ट, उन चार के बीच में mms भी है। कहा जा रहा है इस बार पांच कोणीय संघर्ष होना है, शिवसेना, बीजेपी, एनसीपी, कांग्रेस, इसके बीच mms कहां है?
कहाँ है? बड़े पैमाने पे मजबूत है, यहाँ पे हाजिर है। और देखिए, लास्ट election में ये चारों पार्टियां एक साथ लड़ी थी, सेना, शिवसेना, बीजेपी और कांग्रेस, एनसीपी। उस वक्त मैंने मेरे तीन विधायक, तेरह विधायक मेरे चुन के आए थे, तेरह। और आज स्थिति तो सब अलग-अलग लड़ रहे हैं। तो मुझे लगता है कि जिस तरह से मैं लोगों के सामने जा रहा हूँ, जिस तरह से मैं लोगों के सामने मेरा महाराष्ट्र का एक फ्यूचर, महाराष्ट्र के मैं, मैं क्या लाना चाहता हूँ, क्या करना चाहता हूँ, ये मैं रख रहा हूँ।
लेकिन राज साहब, कहा जा रहा है कि इस चुनाव में भी आप कोई ऐसी स्थिति में नहीं आने वाले हैं कि आप सरकार बना पाए। हाँ, आप चार पार्टियों को नुकसान पहुंचा सकते हैं।
बात नुकसान की नहीं होती, मैं मेरा एक एजेंडा मैं सामने लेके जा रहा हूँ, ठीक है। और ये जो चार पार्टियां हैं उनको नुकसान करने के लिए उनको दुश्मन की जरूरत ही नहीं है, वो अपने आप में ही दुश्मन है एक दूसरे के।
लेकिन लगभग सवा दो सौ सीटों पर आप चुनाव लड़ रहे हैं। पिछली बार भी एक सौ सैंतालीस छियालीस सीटों पर थे, तेरह जीते। इस बार कहा जा रहा है Raj Thackeray का वो जो जलवा था जो दो हज़ार नौ में था, वो कहीं न कहीं लोकसभा चुनाव के बाद थोड़ा कम हुआ है।
जी बिल्कुल नहीं। आप मेरे देखिए, आप दिल्ली में बैठ के क्या देखते हैं मुझे नहीं मालूम, अगर आप महाराष्ट्र में मेरे साथ घूमेंगे तब पता चलेगा ना आपको कि जलवा क्या होता है। तो मुझे लगता है कि आपको मेरे साथ कैंपेन के लिए आना चाहिए, आपको वो भीड़ देखनी चाहिए।
तो राज भीड़ तो, भीड़ तो नरेंद्र मोदी की रैली में बहुत हो रही है, कल भी जो रैली हुई है बहुत भीड़ थी, और जहां जहां रैलियां हो रही है नागपुर से नासिक तक।
एक होता है, एक, एक होता है एक भीड़ को लाना, एक होता है भीड़ को खुद को आना।
पिछले चुनाव में आपने शिवसेना बीजेपी का खेल बिगाड़ दिया, खासतौर से शिवसेना का। इस बार भी कहा जा रहा है खेल बिगाड़ सकते हैं, mms का खेल बन नहीं सकता।
इसलिए क्योंकि आपको इतिहास मालूम ही नहीं है, हिस्ट्री मालूम ही नहीं है। जो चीजें होती है आप उसके ऊपर एनालिसिस करते रहते हैं, पहले क्या हुआ ये आपको मालूम ही नहीं होता।
आज 15 साल से एनसीपी कांग्रेस है, यानी कि 99 से। मेरी पार्टी कब शुरू हुई? 2006 में। मैंने पहली election कब लड़ी? 2009 में, बराबर है। तो 99 में और 2004 में इनके हाथ में सत्ता क्यों नहीं आई? तब खेल किसने बिगाड़ा? तब मेरी पार्टी भी तो नहीं थी। यही तो मैं कह रहा हूं आपको, ये अपने आप को ही बिगाड़ रहे हैं, उन्हीं का खेल वो खुद ही बिगाड़ रहे हैं,
आप किसके लिए कह रहे हैं? उद्धव ठाकरे के लिए कह रहे हैं या बीजेपी के लिए कह रहे हैं?
दोनों के लिए।
तो आपको उनके डिवोर्स को लेकर बहुत चिंता है। आप कई कई बार बयान में उनके डिवोर्स की बहुत बात कर रहे हैं कि उनको अलग हो जाना चाहिए था, पहले से पता था, उद्धव ठाकरे समझ नहीं पाए, बीजेपी ने धोखा किया, उसको आप काफी एनालाइज कर रहे हैं।
मुझे कोई नहीं, मैं देखिए, उस वक्त जो हुआ वो उस रैली में मैंने कहा, बराबर। जो चीजें उन्होंने की, जो नुकसान उन्होंने खुद ने किया है, आप मुझे क्यों सवाल पूछ रहे हैं?
आपने कहा कि ये बेवकूफ बना रहे थे लोगों को, पहले से तय।
सारे चार ही पार्टियां, चारों पार्टियां, ये इनका जब गठबंधन टूटा, कब टूटा? जब फॉर्म भरने का, उम्मीदवार को फॉर्म भरने के दो दिन बाकी थे, दो दिन पहले इनका गठबंधन टूटा दोनों का, बराबर है। इसका मतलब है उनकी तैयारी थी।
अच्छा, हम उस पर आएंगे Raj Thackeray साहब कि क्यों टूटा गठबंधन और इसको आप विश्लेषित कर रहे हैं, लेकिन mms की अगर बात करें कि आप मोदी मोदी बहुत तारीफ कर रहे थे, मोदी की शान में कसीदे पढ़ रहे थे लोकसभा चुनाव के बाद और लोकसभा चुनाव के पहले, लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि आपका मन खट्टा हो गया नरेंद्र मोदी से?
और मुझे देखिए,
आज लगातार आप हमले नरेंद्र मोदी पर कर रहे हैं,
नहीं, आप आ, अगर ठीक तरह से समझे तो मैं समझा पाऊंगा। बात ऐसी है कि मैं आज भी उनका प्रशंसक हूं। जिस तरह से उन्होंने गुजरात में काम करने की कोशिश की, जिस तरह से उन्होंने एक राज्य को संभालने की, अपने राज्य के राज्य के लोगों को संभालने की कोशिश की, मुझे लगता है कि मैं जाके मैं देख के आया हूं, डेवलपमेंट करने के लिए अभी बहुत समय है उनके पास, बहुत काम बाकी है वहां पे। महाराष्ट्र आज नंबर एक पे है ही, शुरू से ही है, आज से नहीं, शुरू से ही है। लेकिन जो स्पीड, जो जिस तरह से एडमिनिस्ट्रेशन वो देख रहे थे, मुझे लगा कि इस तरह का आदमी एक प्रधानमंत्री बनना चाहिए इस देश का।
तो अब क्या तकलीफ हो गई? प्रधानमंत्री बन गए अगर महाराष्ट्र में कैंपेन कर रहे हैं,
मुझे पूरी बात कर, मुझे पूरी बात करने दो, आप बीच में मत कहिए। बात ऐसी है कि जब मैंने कहा कि प्रधानमंत्री ये बनने चाहिए, तब मैंने सोचा कि इनको प्रधानमंत्री बनके देश के बारे में सोचना चाहिए, ना कि वापस प्रधानमंत्री बनने के बाद वापस गुजरात की तरफ देखना चाहिए। आज वो जो है वो गुजरात के प्रधानमंत्री नहीं है, इस भारत के प्रधानमंत्री है। आप यहां पे आते हैं और कहते हैं मैं गुजरात को, महाराष्ट्र को मैं गुजरात से आगे लेके जाऊंगा। प्रधानमंत्री नहीं बोल सकता ये। प्रधानमंत्री के लिए ये सारे जितने स्टेट्स हैं वो उनके लिए अपने बच्चे हैं, और ये अच्छा और ये बुरा आप नहीं बोल सकते कि इससे मैं आगे इसको लेके जाऊंगा, ये आप नहीं बोल सकते।
लेकिन अगर महाराष्ट्र को आगे ले जाने की बात कर रहे हैं, विकास की बात कर रहे हैं, तो उसमें तकलीफ क्या हो रही है?
दूसरी पहली बात तो यह है, पहली बात तो यह महाराष्ट्र आगे है ही,
नहीं, यहाँ भी विदर्भ में सैंतीस सौ किसान आत्महत्या करते हैं, खुदकुशी करते हैं एक साल में।
नहीं नहीं गुज, गुजरात नहीं नहीं तो नहीं नहीं बा, बात किसानों देखिए बात किसान आत्महत्या करना एक अलग बात होती है एक महाराष्ट्र एक स्टेट की ग्रोथ जो होती है बराबर है?
लेकिन मराठवाड़ा, विदर्भ और बहुत सारे ऐसे कोंकण रीजन हैं जहाँ डेवलपमेंट की दरकार है आज।
तो वैसे तो बाकी तो स्टेट में तो बहुत सारे प्रांत ऐसे हैं। वो तो बहुत पिछड़े हुए है ही ना। जब मैंने लोकसभा में कहा था कि अगर डेवलपमेंट करनी है तो उत्तर प्रदेश बिहार और झारखंड की करो ना। महाराष्ट्र आगे है ही।
तो आप ये क्यों तय करना चाहते हैं कि नरेंद्र मोदी कहाँ की डेवलपमेंट करें, कहाँ की ना करें? वो महाराष्ट्र आए तो
क्योंकि वो प्रधानमंत्री देखिए वो प्रधानमंत्री है। उनको देश की तरफ़ देखना चाहिए किसी स्टेट की तरफ़ नहीं देखना चाहिए।
देश के साथ प्रदेश की तरफ़ भी देखने का उनका।
देखिए तो हर एक प्रदेश की तरफ़ देखना चाहिए। मैं इससे इसको आगे करूँगा इसको इससे बड़ा करूँगा।
नहीं, अभी हरियाणा में रैली कर रहे हैं, उसके बाद जहाँ चुनाव हो रहा है वहाँ जा रहे हैं, जिस भी स्टेट में उनको बुलाया जाएगा।
देखिए आपको इस देश की ज़िम्मेदारी दी है पार्टी की कैंपेन की ज़िम्मेदारी नहीं दी है आपको। आज बॉर्डर पे इतनी आज हंगामा हो रहा है वहाँ पे फायरिंग हो रही है बम हमले हो रहे हैं वहाँ पे बम डाले जा रहे हैं। उसके बाद आज प्रधानमंत्री यहाँ पे हरियाणा और महाराष्ट्र में कैंपेन कर रहे हैं।
ऐसा लग रहा है Raj Thackeray डरे हुए हैं नरेंद्र मोदी से, जिस ढंग से नरेंद्र मोदी के कैंपेन में भीड़ आ रही है, एक माहौल बना, उससे डर गए आप।
नहीं आप देखिए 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 आप आ, मुझे लगता है कि आप बीजेपी के प्रवक्ता हैं या किसी चैनल के प्रवक्ता हैं।
मैं किसी का प्रवक्ता नहीं हूँ।
तो फिर आप किसी को ये बोल नहीं सकते आप डरे हुए हैं। आप मुझे सवाल पूछ सकते हैं आप ये नहीं बोल सकते।
तो आप लगातार जिस ढंग से हमले कर रहे हैं,
नहीं देखिए मैं जब <clears throat> हमले तो होंगे ही election है बात election की है तो हमले तो होंगे ही। जो चीज़ गलत है वो गलत है।
नहीं तो प्रधान नहीं, प्रधानमंत्री का कैंपेन करना महाराष्ट्र में गलत है।
मैं ये नहीं कह रहा हूँ मैं आप यहाँ पे आ रहे हैं गवर्नमेंट की सारी सुविधाएँ हैं वो लेके आ रहे हैं आप।
हम्म।
जब हम लोग election लड़ते हैं तो election कमीशन पूछता है कि आपने ये पैसे कहाँ से लाए आपने खर्चा कितना किया। जब किसी पार्टी के कैंपेन के लिए जब प्रधानमंत्री आते हैं तो गवर्नमेंट का प्लेन लेके आते हैं गवर्नमेंट का हेलीकॉप्टर लेके आते हैं। सारी गवर्नमेंट की सुविधाएँ उनको मिल रही है उसके बाद आप आके कैंपेन कर रहे हैं। मुझे लगता है ये ये ठीक नहीं है।
Raj Thackeray साहब, इस पर ऐतराज आपको तब हुआ जब नरेंद्र मोदी की रैलियों की बात आने लगी कि एग्रेसिव कैंपेन नरेंद्र मोदी करेंगे महाराष्ट्र में, उसके पहले इसकी चिंता आपको कम थी। जब आपको लगा कि महाराष्ट्र में एक माहौल हो सकता है मोदी की रैलियों से बने, तो कहीं इस डर में यह चिंता आ गई है।
जी बिल्कुल जी बिल्कुल नहीं। देखिए आज एक प्रधानमंत्री है वो बराबर है वो यहाँ पे अगर रैली के लिए आ रहे हैं और जो वो बातें कर रहे हैं जो मुझे अगर गलत लग रही है तो मैं उसके ऊपर बात नहीं करूँ?
जरूर करिए।
तो वही तो कर रहा हूँ।
हम्म। Raj Thackeray साहब, कहा जा रहा है कि जब नरेंद्र मोदी ने आपसे, पता नहीं उन्होंने फोन करके आपसे समर्थन मांगा या ना मांगा, लेकिन चुनाव के पहले जिस ढंग से आप नरेंद्र मोदी की वकालत कर रहे थे और नरेंद्र मोदी की तारीफ कर रहे थे, तब ऐसा लग रहा था कि मान न मान मैं तेरा मेहमान।
जी।
और अब जिस ढंग से नरेंद्र मोदी से नाराज हैं, तो अगर हिंदी मुहावरे में बात करें तो कहते हैं खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे। ऐसा लग रहा है कि नरेंद्र मोदी कैंपेन कर रहे हैं, बीजेपी का एक माहौल है, तो Raj Thackeray अचानक बहुत आलोचना करने लगे।
नहीं आ, नहीं क्या है आप आप क्या है दिल्ली में बैठ के ना ये आप बाहर तो देखते नहीं आपको लगता है कि पूरा देश वहाँ पे समझ में आता है।
और आदमी भी सब लोगों, आपको, आपका क्या होता है कि हम लोग जो एनालिसिस करेंगे बस वही होगा, और प्रैक्टिकली क्या होता है वो आप कभी देखते नहीं। हर एक आदमी का एक नजरिया होता है। अगर एक आदमी की तरफ मेरा एक नजरिया है, अगर वो आदमी की तरफ से मुझे वो चीज नहीं मिलती तो मैं एलिगेशन नहीं करूंगा क्या?
ये क्या चाहिए था जो नहीं मिली?
जी, जो मुझे चेंज चाहिए था, जो मुझे लगता है कि वो आज जब वो प्रधानमंत्री हमारे अमेरिका जाते हैं तो वो अमेरिका जैसा देश है, बड़ा देश है, उनके जो राष्ट्राध्यक्ष होते हैं वो बड़ी सोच के साथ उनको रिसीव करेंगे। वो अगर वहां पे रिसीव करते हैं केम छो मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, क्या राष्ट्रभाषा है क्या हमारी?
तो राष्ट्रभाषा से इतनी मोहब्बत तो आपको भी नहीं, आप तो हिंदी विरोधी रहे हैं और आप उत्तर भारतीयों के विरोध में रहे हैं।
तो इंग्लिश में बात करनी चाहिए। फिर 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 गुजरात में, गुजरात
आपने कई साल तक संकल्प किया था कि आप हिंदी में बात ही नहीं करेंगे, तो आज क्यों हिंदी से इतनी मोहब्बत आपको हो गई?
बिल्कुल नहीं करूंगा, क्योंकि आ, मैं, मैंने, मुझे हिंदी से नफरत नहीं है, आप जैसे हिंदी वालों से नफरत है।
हम्म।
क्यों आपसे नहीं, आप जैसे हिंदी वालों से, क्योंकि आप, मैं जो बोल रहा हूं आप समझ नहीं रहे हैं, क्योंकि आपको समझना ही नहीं है।
अच्छा, मुझसे नफरत है आपको?
जो चीज मैं मराठी में बोल रहा हूं उसका ट्रांसलेशन आप ठीक से नहीं करके आप लोगों को दिखा रहे हैं और लोगों को भड़का रहे हैं। अगर मेरी मराठी में जो मैंने बात की है उसका अगर करेक्ट ट्रांसलेशन करे तो मुझे नहीं लगता कि कहीं वाद वाद विवाद हो सकते हैं।
नहीं, Raj Thackeray साहब, सड़क पर जब ऑटो वालों को पीटा गया, खोमचे वाले को पीटा गया, तो उसमें ट्रांसलेशन नहीं था, उसमें लाठी डंडे थे।
मुझे नहीं नहीं मुझे पूरी मुझे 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 पूरी बात करने मुझे पूरी बात करने दो। देखिए, अगर आपको अगर election के बारे में बात करनी है तो मैं election के बारे में बात करता हूं, अगर उस इशू के बारे में बात करनी है तो मैं उसके लिए आपको अलग इंटरव्यू दूंगा, क्योंकि वो इतनी सी छोटी बात नहीं है।
चलिए ठीक है, हम्म,
ठीक है, बात ऐसी है कि हमारी प्रधानमंत्री की छवि बाहर क्या है, भारतीय पंतप्रधान है या गुजराती पंतप्रधान है?
चलिए, ये
आप कल कहेंगे कि मुझे महाराष्ट्र नहीं तोड़ना है, आपका एक महाराष्ट्र का नेता बोल रहा है नहीं हमें महाराष्ट्र तोड़ना है, हमें छोटे राज बनाने हैं। एग्जैक्टली हम लोग क्या समझे हैं? क्या आपके मन में क्या है, आपका पॉलिटिकल एजेंडा क्या है?
नरेंद्र मोदी ने तो कहा कि आप लोग अफवाह फैला रहे हैं, आप और उद्धव ठाकरे कह रहे हैं कि मुंबई को महाराष्ट्र से अलग किया जा रहा है।
तो देवेंद्र फडणवीस तो, तो दे, देवेंद्र फडणवीस क्या बोल रहे हैं? उनका भी तो स्टेटमेंट कल ही आया ना कि हमें विदर्भ अलग करना ही है।
नहीं, आप लोग मुंबई की बात कर रहे हैं कि मुंबई को महाराष्ट्र से अलग करने की बात हो रही है।
देख, बात ऐसी बात है, करेक्ट।
मोदी ने कहा कि मुंबई को महाराष्ट्र से कोई अलग नहीं कर सकता।
तो आप जब जाते हैं जापान जाते हैं, जापान से जब वापस आते हैं बोलते हैं मुझे बुलेट ट्रेन लानी है। तो अगर आपको बुलेट ट्रेन लानी है, एक लंबा सफर जो होता है वो आपको कम करना है, इसलिए आप बुलेट ट्रेन में लाते हैं ना।
हम्म,
तो अगर लाना है तो मुंबई दिल्ली लाइए, मुंबई कलकत्ता लाइए, मुंबई चेन्नई लाइए, मुंबई अहमदाबाद कौन जाएगा यहां से, किसको जाना है? यानी सब कुछ होने के बावजूद अगर आपको गुजरात और अहमदाबाद ही दिखाई दे रहा है कि मुंबई से मुझे बुलेट ट्रेन लानी है, वो भी मुंबई अहमदाबाद,
तो कम डिस्टेंस की वजह से भी हो सकता है 500 किलोमीटर का होगा।
बात नहीं नहीं नहीं, अरे तो कम तो मुंबई गोवा शुरू करो। आपके दिमाग में गुजरात से छोड़ के कुछ बात नहीं आ रही है।
Raj Thackeray साहब, ऐसा लग रहा है कि मोदी को लेकर जितने नाराज हैं आप दोनों भाई उद्धव ठाकरे और आप दोनों मुसीबत में हैं मोदी के कैंपेनिंग से।
क्योंकि नहीं, मुझे उस नहीं देखिए उनकी उनकी अलायंस टूटी है उसलिए इसलिए वो बात कर रहे हैं। अगर नहीं टूटी तो बात करते क्या? नहीं टूटे तो बात नहीं करते ना।
नहीं करते।
बिल्कुल, तो मैं कर रहा हूं क्योंकि मैं इंडिपेंडेंट पार्टी हूं। और आपको दुख तब होता है जब आप एक आदमी से उम्मीद रखते हो। मैं आज जो बोल रहा हूं ये पॉलिटिकल नहीं है, ये मेरा दुख है कि मैंने जिस आदमी से एक उम्मीद रखी कि ये प्रधानमंत्री बनने के बाद इस तरह से मुझे लगता है कि काम होगा इस देश में, वो छोड़ के मुझे लग रहा है कि ये वापस उसी राज्य की बात कर रहे हैं जो मैं नहीं चाहता था कि प्रधानमंत्री बनने के बाद वो बदले।
मोदी को लेकर अगर इतना मोदी फोबिया हो गया है Raj Thackeray को,
नहीं, फोबिया नहीं, मैंने अभी मैंने जो बात की है, आप अलग-अलग बात मत कीजिए। जब मैंने कहा दुख हुआ, इसका मतलब दुख हुआ, ये फोबिया नहीं है मुझे। मुझे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से या किसी भी पॉलिटिकल नेता से आज तक अभी तक कोई इनसिक्योरिटी नहीं है और ना हो, कभी होगी। मैं मेरा काम करता हूं, जो मुझे लगता है वो बात मैं बात करता हूं। कोई फोबिया भी नहीं है मुझे इनसे। वो अपना अपना राज देखे, मैं अपना अपना देखूंगा।
अच्छा आज की तारीख में उद्धव ठाकरे आपके भाई मुसीबत में हैं एक तरह से।
बात ऐसी है कि मुसीबत तो खुद ने खड़ी की ना, तो मुसीबत में आने की क्या बात होती है?
आपने लोकसभा चुनाव के बाद आपने कहा था एक रैली में सायन में कि मैं खुद चुनाव लड़ूंगा और अगर जरूरत पड़ी तो फ्रंट से लीड करूंगा, मतलब चीफ मिनिस्टर की उम्मीदवारी एक तरह से आपने घोषित की।
जी। जी।
ऐसा क्या हुआ कि Raj Thackeray उसके बाद जब चुनाव आया तो खुद चुनाव लड़ने से पीछे हट गए?
नहीं, उसके पहले ही मैंने कहा, कह दिया था। उस वक्त मैंने ये कहा, बिल्कुल कहा, ज़रूर कहा। लेकिन आज अगर देखा जाए तो कैंपेन पूरा, यानी कि आप, आप बोलेंगे कि पहले क्यों नहीं सोचा? ऑफ कोर्स पहले सोचा था, मैंने ये सारी चीज़ें सोची थी। मैंने एक बात कही, कल अगर मेरे हाथ में महाराष्ट्र की सत्ता आती है तो बैक सीट पे बैठ के, बैक, बैक, बैक सीट पे बैठ के मैं सत्ता नहीं करूंगा, हैंडल नहीं करूंगा। मैं फ्रंट पे जाऊंगा और हाथ में लेके ये सारा कारोबार जो है वो देखूंगा।
कहते हैं Raj Thackeray को एहसास हो गया कि चुनाव में खुद चुनाव लड़ने से फायदा नहीं होगा, सीटें इतनी मिलेगी नहीं, पांच पार्टियों के बीच कहीं फंसे होंगे, इसलिए आपने विड्रॉ कर लिया खुद को।
ये आपका, ये, ये, ये आपका परसेप्शन है और सोचने की कमजोरी है, उसका मैं और क्या बोल सकता हूं।
अच्छा, आज की तारीख में उद्धव ठाकरे आपके भाई मुसीबत में है एक तरह से, गठबंधन टूटा है और बेचैनी दिख रही है जिस ढंग से बीजेपी का कैंपेन हो रहा है।
ये किसने कहा आपको?
मुसीबत में क्या चुनाव के बाद दोनों भाई एक साथ आ सकते हैं?
नहीं, पहली बात तो ये है, आपको ये किसने कहा ये मुसीबत में? क्या होता है ना, आप क्या सोच के यहां पे आते हैं मुझे समझ में नहीं आता, और यहां से क्या आपको रिपोर्ट जाती है मुझे समझ में नहीं आती। बात ऐसी है कि मुसीबत तो खुद ने खड़ी की ना, तो मुसीबत में आने की क्या बात होती है?
तो मुसीबत में तो दुश्मन भी साथ हो जाते हैं, आप दोनों भाई हैं, चुनाव के बाद ऐसी कोई परिस्थिति बनी तो क्या Raj Thackeray और उद्धव ठाकरे साथ हो सकते हैं?
देखिए, अगर मुसीबत मुसीबत करेक्ट, मुसीबत आती है तो साथ निभाना एक अलग बात होती है, मुसीबत खड़ी करने के बाद।
चुनाव के बाद क्या Raj Thackeray और उद्धव ठाकरे साथ आ सकते हैं किसी भी परिस्थिति में?
देखिए, एक आपको मैं बात बोलता हूं, मुझे मालूम नहीं आपको क्या इंटरेस्ट है इन सारी चीज़ों में हम साथ में आने के लिए। जब इसका समय आएगा तब ये चीज़ होगी, जब तक समय नहीं आएगा तब तक ये नहीं होगा।
अच्छा, चुनाव के बाद सारे समीकरण बदलते हैं, मान लीजिए कोई ऐसी सिचुएशन।
चुनाव।
ये ये सवाल मत पूछो, ये सवाल पूछो, मैंने ये नहीं कहा। आप इसका बहुमत आएगा ये आप मत बोलिए।
अच्छा राज साहब, मैं सीधा कह रहा हूं और आप नाराज हो सकते हैं, इस पर बात हम 19 तारीख के बाद करेंगे। पांच पार्टियां चुनाव मैदान में हैं, एनसीपी कांग्रेस, उनका 15 साल पुराना रिश्ता टूटा, शिवसेना बीजेपी 25 साल पुराना रिश्ता टूटा, और उसके बाद mms. आप कह रहे हैं mms की सरकार भी बन सकती है या mms सबसे बड़ी पार्टी बन सकती है। जो परसेप्शन है और जो तस्वीर दिख रही है उसमें mms पांचवें नंबर की पार्टी दिख रही है।
देखिए, कि इसका जन्म कब हुआ उसके ऊपर आप निर्भर नहीं कर सकते ना, उसके ऊपर आप आंकड़े नहीं लगा सकते ना कि कांग्रेस का जन्म पहले हुआ, फिर उसके बाद में जनसंघ का हुआ जो भाजपा बनी, उसके बाद में फिर शिवसेना का हुआ, फिर उसके बाद में एनसीपी का हुआ, फिर उसके बाद में मेरा हुआ। तो जन्म कब हुआ पार्टी का उसके ऊपर तो कुछ नहीं होता ना, होता है पार्टी के परफॉर्मेंस के ऊपर। मैं मेरा परफॉर्मेंस करते जा रहा हूं। आप देखिए, मेरी पार्टी आज आठ, साढ़े आठ, नौ साल की, नौ साल हो गए बराबर, और बाकी जो पार्टियां हैं उनके पहले नौ साल निकालिए, उनको क्या मिला था? कांग्रेस छोड़िए, कांग्रेस तो एक प्री इंडिपेंडेंस, एक उनको एक हिस्ट्री थी इसलिए वो चलते आए, बराबर। बाकी पार्टियों के पहले आठ साल क्या स्थिति थी? आज जब मैंने पार्टी शुरू की, पार्टी शुरू करने के बाद पहले ही election में मुझे election का पार्टी का सिंबल मिला, बराबर है। बाकी पार्टियों को कब मिला एक बार चेक कर लीजिए। सो, मैं मेरा परफॉर्मेंस करते जा रहा हूं, मैं लोगों के सामने मेरा एजेंडा रख रहा हूं।
इस बार कहा जा रहा है Raj Thackeray के लिए महाराष्ट्र में डू और डाई की सिचुएशन है, क्योंकि तेरह सीटें पिछली बार मिली, इस बार अगर कुछ ज्यादा मिले भी तो ऐसी सिचुएशन में फिर उसके बाद अगर यहां दूसरी सरकार बनती है तो Raj Thackeray के लिए पांच साल और मुश्किल होगी।
देखिए, वैसे देखा जाए तो आज बाकी जो राज्य में भारतीय जनता पार्टी की जो, जो चुनाव हुए अभी, जो अभी हुआ ना उपचुनाव जो हुए, जिसमें भारतीय जनता पार्टी को डिफीट आया, तो इसलिए महाराष्ट्र में कैंपेन कर रहे हैं, तो उनके लिए ये डू और डाई सिचुएशन है महाराष्ट्र में, इसलिए कैंपेन कर रहे हैं कि हर जगह पे बीजेपी, एंटी बीजेपी एक उम्मीदवार चुन के आ रहे हैं हर एक राज्य में, इसलिए इतनी कोशिश कर रहे हैं, इसलिए प्रधानमंत्री आ रहे हैं।
उपचुनाव,
अगर ये मैं बात करूं तो देखिए, बात ऐसी होती है कि हर एक चीज, हर एक पार्टी की एक स्टेक लगी हुई रहती है, ओके, और हर एक पार्टी अपना अपना काम करती रहती है, लोगों के सामने रखती है। अभी बाकी रही जनता, उनके सामने हर एक पार्टी जा रही है, हर एक पार्टी ने क्या क्या किया अभी तक पॉलिटिकली, ये भी सामने, मैं भी जा रहा हूं सामने।
Raj Thackeray साहब, आप उत्तर भारतीयों को लेकर आपकी नाराजगी, आपका, आपकी ओपिनियन, आपका तौर तरीका सब, सब जानते हैं, जग जाहिर है, लेकिन आप इस बार आपने एक उत्तर भारतीय को, अखिलेश चौबे को भी टिकट दिया है, तो क्या माना जाए कि उत्तर भारतीयों को लेकर आपका नजरिया थोड़ा बदल रहा है?
तो इससे आपको इससे आपको पता चलना चाहिए कि मैं उत्तर भारतीयों के खिलाफ नहीं हूं, आने वाले उत्तर भारतीयों के एटीट्यूड के खिलाफ हूं। जो नेता यहां पे आते हैं, यहां पे लोगों को लेके आते हैं और पॉलिटिकली यहां पे कॉन्स्टिट्यूंसी क्रिएट करने की कोशिश करते हैं, मैं उसके खिलाफ हूं। यहां पे जो दादागिरी होती है उसके खिलाफ हूं।
दादागिरी तो Raj Thackeray भी करते हैं,
हम मैं तो करूंगा ही, लेकिन बाहर मैं जाके उत्तर प्रदेश में नहीं करूंगा ना,
तो मतलब महाराष्ट्र में आपकी दादागिरी चलेगी, आप जैसे चाहेंगे वैसे करेंगे।
वो आपका नजरिया है। देखिए, मैं मेरी दादागिरी क्या होती है, जो बाहर से लोग आते हैं, मुझे मुझे लगता है जो संकट है उसके ऊपर अगर मैं टूट पड़ूं तो मुझे लगता है लोगों को वो दादागिरी पसंद है। महाराष्ट्र में नहीं करता
लोगों को नहीं, आप, आपके शुभचिंतकों को, आपके चाहने वालों को 288 में से 13 सीट पर ही आपके लोग जीते,
तो, तो, तो नहीं नहीं, बाकी जो वोट मिले ना, देखिए आप क्या सोचते हैं मुझे फर्क ही नहीं पड़ता।
तो आप भी तो एक अपनी बनाई हुई दुनिया में रहते हैं कि आपको लगता है जो आप सोचते हैं वही सही है।
मे, मे, मेरी मेरी दुनिया महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र की जनता तय कर लेगी।
तो महाराष्ट्र की जनता ने 2009 में तय किया, उसमें 13 सीटें मिली, 2014 लोकसभा चुनाव में तय किया।
आगे आगे देखिए ना क्या होता है। दे, बा, दे, बात ऐसी है ना कि लोग क्या सोचते हैं और लोग क्या देखते हैं उसके ऊपर चीजें है ना।
तो ये जो लाठी डंडे लेकर आपके समर्थक रोड पर उत्तर भारतीयों को पीटते हैं वो सिर्फ के लिए।
तो आपके लोग क्या आके बोलते हैं वो नहीं आप देखते। जब अबू आजमी आके बोलता है मैं यहाँ पे काठी बांटूंगा, वो आपको नहीं दिखाई देता।
अब वो आदमी जब शपथ पढ़ता है तो आपके राम कदम उसमें असेंबली में फाड़ देते हैं शपथ पत्र।
नहीं, वो राम कदम नहीं थे, वो हमारे वो आंजले थे।
हम्म, राम कदम ने भी हंगामा किया था,
फा, फा, हाँ वो, वो लेकिन वो वहां पे शपथ नहीं फाड़ी थी,
जो भी हंगामा किया था असेंबली में, हाँ, हाथापाई किया था।
कान के नीचे मारी थी। हाँ हाँ बिल्कुल
तो आप ये कान के नीचे मारा था, इस, इसको इतने गर्व से कह रहे हैं, ये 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 सं...
बिल्कुल। महाराष्ट्र महाराष्ट्र में रहना है तो आपको मराठी बात करनी है, असेंबली में जाना है तो मराठी में शपथ लेनी है, और ये मैंने पहले कहा है, और महाराष्ट्र की जनता को ये मान्य है।
तो Raj Thackeray संविधान बनाएंगे,
अगर उत्तर अगर उत्तर प्रदेश में आप अगर असेंबली में जाते हैं तो वहां पे आपको हिंदी में शपथ लेनी पड़ेगी।
तो महाराष्ट्र का संविधान Raj Thackeray बनाएंगे।
भाषावार प्रांत भाषा भाषावार प्रांत रचना मैंने नहीं की है, भाषावार प्रांत रचना है। इस देश के इतनी सारी भाषाएं हैं जिसका आपको सम्मान रखना है उस वक्त उस जगह पे। अगर इस मेरे बात करने से अगर आपको कोई शिकायत है वो आपके पास रहे, लेकिन इस महाराष्ट्र में मराठी ही चलेगी।
तो आपकी, आपके बात करने का लहजा ऐसे लगता है कि नेता नहीं एक डॉन बोल रहा है, माफिया डॉन बाहुबली की, जो मैं बोलूंगा वही सही, जैसे मैं कहूंगा वही सही।
आपको आपको लगता है डॉन क्योंकि आप नॉर्थ में रहते हैं, वहां पे डॉन ज्यादा है। ये बात है स्वाभिमान की, महाराष्ट्र की प्रतिष्ठा की, महाराष्ट्र की भाषा की, मराठी भाषा की। और अगर वो अगर वो मैं
Raj Thackeray साहब, स्वाभिमान के ठेकेदार आप अकेले तो नहीं हो सकते। जो भी यहां महाराष्ट्र में है उसका सेल्फ रिस्पेक्ट है, स्वाभिमान है, और महाराष्ट्र के बनने में हर राज्य के लोगों का योगदान होगा।
ले मैं
यहां गुजराती भी हैं, यहां केरल के भी हैं, उत्तर के भी हैं।
देखिए देखिए महाराष्ट्र हम लोगों हम लोगों ने महाराष्ट्र में ये स्थिति बनाई, इसलिए आप लोग आए।
महाराष्ट्र के बनने में गैर मराठियों का कोई योगदान नहीं है?
तो मराठियों का कितना है? मराठी जो हमारे जो नेता थे पहले यशवंतराव चौहान से लेके, उन्होंने इस तरह का वातावरण इस महाराष्ट्र में बनाया, इसलिए इंडस्ट्रियलिस्ट आए ना, इसलिए सारे लोग आ रहे हैं ना यहाँ पे।
हाँ, तो इसमें आपको ऐतराज क्या है?
मैं कहां ऐतराज की बात कर रहा हूं, लेकिन यहां आने के बाद इस महाराष्ट्र की प्रति आपको प्यार जताना है, आपको प्यार दिखाना है, और अगर यहां पे रहना है तो आपको महाराष्ट्र के बन के रहना है।
तो प्यार तो जताते हैं, महाराष्ट्र में बन के रहने का मतलब क्या होता है?
आप, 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 आप मुझे लगता है कि आप ये इसके लिए दूसरा इंटरव्यू ले लीजिए, आपके पास और कुछ है?
लेकिन Raj Thackeray के निशाने पर सिर्फ नरेंद्र मोदी सबसे अधिक क्यों? नरेंद्र मोदी कितनी रैलियां हो रही है, पीएम होकर क्यों महाराष्ट्र में आ रही है, सबसे अधिक क्यों?
अगर आपको मोदी दिखाई दे रहे तो मैं क्या करूं?
पिछले चुनाव में आपने शिवसेना बीजेपी का खेल बिगाड़ दिया, खासतौर से शिवसेना का। इस बार भी कहा जा रहा है खेल बिगाड़ सकते हैं, mms का खेल बन नहीं सकता।
मैंने लास्ट लोकसभा election में मैंने किसी आप ही के चैनल पे ये ब-, अपना, अ,
आपकी अदालत,
आपकी अदालत में रजत जी को मैंने क्या कहा था, आप निकाल के देखिए कि इनके डिवोर्स पेपर कोर्ट में पड़े हुए हैं, हो गया डिवोर्स।
चूंकि कैंपेन के लिए अब सिर्फ चार पांच दिन कैंपेन के लिए बचे हैं और इस कैंपेन में माना जाए कि आपके टारगेट पर सिर्फ नरेंद्र मोदी होंगे। सरकार पंद्रह साल चली एनसीपी कांग्रेस की, करप्शन के चार्जेज एनसीपी कांग्रेस पर, लेकिन Raj Thackeray के निशाने पर सिर्फ नरेंद्र मोदी सबसे अधिक क्यों? नरेंद्र मोदी कितनी रैलियां हो रही है, पीएम होकर क्यों महाराष्ट्र में आ रही है, सबसे अधिक क्यों?
तो एक बार रैली में आई, मेरा भाषण सुनिए, उसमें कांग्रेस एनसीपी के ऊपर मैं क्या बात करता हूं ये ये भी बात सुनिए। अगर आपको मोदी दिखाई दे रहे तो मैं क्या करूं? मेरे पूरे भाषण में अगर इतनी बात अगर मोदी जी के ऊपर आती है, इतनी बात कांग्रेस और एनसीपी के ऊपर आती है, वो दिखती नहीं आपको, मैं क्या करूं? बात तो सबके ऊपर कर रहा हूं, लेकिन मैं अगर कांग्रेस एनसीपी के ऊपर बात करूं तो आपके लिए news है नहीं। अगर मैं नरेंद्र मोदी के ऊपर बात करूं तो आपके लिए news है। चलाते रहो दिन भर,
नरेंद्र मोदी के लिए जब समर्थन का आपने ऐलान किया था चुनाव के पहले, तो नहीं, चुनाव के पहले तो उसके बाद से लेकर या उसके पहले कभी नरेंद्र मोदी से सीधी बात आपकी हुई?
बस हो गया ना। जी नहीं।
तो बिना सीधी बात के आपने समर्थन की इतनी बात की और आज आप मुखालफत की बात कर रहे हैं।
देखिए, एक आदमी को जाके मैंने देखा, जब मैं मिला था तब मिला था, जो मुझे ठीक लगा, बिल्कुल।
दो हज़ार ग्यारह में जब आप गुजरात गए थे,
और, और बात पहले आप देख लीजिए जो मैंने कहा आपको, मैं आज भी उन, उनका प्रशंसक हूं।
कर किस
मैं चाहता हूं कि उनके हाथ में जो आज देश की डोर उन्होंने हाथ में ली है, संभाली है, वो देश की तरफ देखे, देश को बड़ा बनाए। जब वो अमेरिका जब गए थे, वहां पे इतने सब भारतीय अपने वहां पे उनका भाषण सुनने के लिए आए, मुझे भी गर्व लगा कि अपने प्रधानमंत्री को अगर, अ, बा-, दूसरे एक, अ, देश में इस तरह का अगर एक वेलकम मिल रहा है, उनको लोग आ रहे हैं उनका भाषण सुनने के लिए, एक भारतीय होने के नाते मुझे अच्छा लगा। सो ऐसी बात नहीं है कि मैं कोई खिलाफ हूं, कुछ चीजों के खिलाफ हूं, कुछ चीजें मुझे लग रही है कि ये ठीक नहीं है और जिसके ऊपर मेरी बात हो चुकी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया राज साहब हमसे बात करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया।